हाय फ्रेंड, तो आज हम अपने किचन का टिप्स बताएंगे। तो मैं आज छत पे आ गई हूँ क्योंकि मेरे घर में नीचे काम चल रहा है। तो चलिए हम इस वीडियो को में ना किचन के टिप्स बताएंगे। कोई भी काम, कुछ भी रूटीन, कुछ भी नहीं दिखाएंगे, सिर्फ किचन का टिप्स दिखाएंगे कि मैं अपना घर का काम, किचन में अपना छोटा-छोटा काम कैसे करती हूँ। तो वो सभी हम आपसे के साथ शेयर करती हूँ और मैं सोची क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को पूरा देखिएगा ज़रूर, बहुत अच्छा है, बहुत छोटी सी है, बहुत काम की है।
तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने किचन को दिखाना। और ये रहा मेरा किचन, और आगे आप बहुत अच्छा अच्छा मैं दिखा रही हूँ, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। तो ये है, यहाँ पे मैं आज खिचड़ी बना रही हूँ। तो खिचड़ी के लिए बहुत सारा पानी डालना पड़ता है कुकर में। तो क्या होता है, अक्सर होता है कि पानी ऊपर आ जाता है, पूरा कुकर गंदा हो जाता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे चम्मच डाल दिया है। चम्मच डालने के बाद मैं इसमें क्या करूँगी, कुकर के सीटी में तेल लगा देती हूँ। अब कोई सा भी तेल, कुकिंग का तेल इसमें लगा के सीटी में, ताकि इसमें मतलब निकले ना बाहर। तो यहाँ पे मैं ऊपर से भी थोड़ा सा लगा देती हूँ तेल। इस तरीके से लगा के हम कुकर को लगा देंगे। और ऐसा करने से ना आपको कुकर गंदा नहीं होगा और इसमें से जो सीटी में निकलेगा ना तो पानी नहीं निकलेगा। तो ये मैं अभी दिखाती हूँ कि देखिए कि नहीं निकला, थोड़ा सा निकला है, बस साफ़ ही रहा मेरा कुकर। तो इस तरीके से आपको आप कर सकते हैं। दूसरा जुगाड़ मैं दिखाती हूँ। कोई ये देखिए, अक्सर होता है कि हमारा मंगलसूत्र टूट जाता है, मेरे साथ बहुत होता है क्योंकि मेरा छोटा बच्चा है, छोटा बच्चा पकड़ के खींच देता है हमेशा, तो बहुत टूटता है मेरा मंगलसूत्र। तो उसके लिए हमने फिर से टूट गया था, तो उसके लिए मैं घर पे जुगाड़ करूँ। यह है रेशम का धागा, आप चाहे तो कोई सा भी बोरी का रेशम का धागा ले सकते हैं। और ये रहा ये बिजली का तार वायर, तो इसमें से हम क्या करेंगे, इसको प्लास्टिक हटा के इसमें से एक धागा हम इसको काट लेंगे। पूरा नहीं करना, सिर्फ एक धागा हमने ही लिया है ये, क्योंकि ये धागा थोड़ा सा टाइट होता है और जो सुई में हम धागा लगाएंगे ना तो सुई में नहीं आ रहा था इतना मोटा रेशम का धागा, पतला वाला सुई में रेशम का धागा नहीं घुस रहा था और मोटा वाला सुई में तो मोती में नहीं घुस रहा था। तो इस तरीके से आप कोई जुगाड़ करके एक तार पतला सा लेकर के इस तरीके से आप गाँथ सकते हैं। और इतना छोटा-छोटा काम के लिए ना हम सुनार के पास जाते हैं, मेरा टाइम भी बर्बाद है और सुनार के टाइम भी, और पैसा भी लेता है, फ्री में तो कोई काम करने देगा। तो आप अपने से इस तरीके से जुगाड़ करके और अपना गाँथ सकते हैं मंगलसूत्र को, और कोई सा भी मोती अच्छा हो। और होता है ना कोई रेडीमेड भी मोती रहता है तो हम लोग का फेवरेट हो जाता है कि उसको छोड़ने का मन ही नहीं करता है कि हाँ इतना अच्छा है, इतना प्यारा है, तो हम कैसे फेंक दें। तो इस तरीके से आप जुगाड़ करके आप मंगलसूत्र कोई सा भी मोती हार हो कुछ भी इस तरीके से आप गाँथ सकते हैं। तो हम इसमें हुक भी लगा देते हैं, ये देखिए।
मैं हुक भी लगा दे दिया हूँ उसमें अपने से और मेरा मोती बनके हो गया है एकदम रेडी तैयारी हो गया है। मैं अभी दिखाती हूँ फाइनली पूरे लुक कैसा आया है मोती का। है लेकिन छो, छोटा सा चीज़ है लेकिन बहुत ही काम का है बहुत ही अच्छा। ये मंगलसूत्र का मेरा डिज़ाइन कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है ना डिज़ाइन? मुझे बहुत पसंद है ये डिज़ाइन। ये देखिए बहुत पसंद है। तो यहाँ पे मैंने गाँथ के रख लिया है और आप लोग मेरे वीडियो में देखते भी होंगे पहनते हुए ये मोती। तो ये मैं डेली यूज़ के लिए रखी हूँ, डेली यूज़ में पहनती हूँ। उसके बाद दूसरा तरीका है कि मेरा जो वॉश बेसिन का पैम्प है वो टूट गया है, मेरा आयुष ने, मेरा बेटा ने तोड़ दिया है। तो हम उसके लिए एक बोतल लिए हैं प्लास्टिक का और उसके लिए हम चाकू गरम करके गरम चाकू से हम उसको काटेंगे। ये देखिए हम पीछे के साइड से काटेंगे, इसका जो मतलब नीचे वाला है उसको हम काट के निकाल लेते हैं। और यहाँ पे देखिए मैं इसको काट के निकाल लेती हूँ। और देखिए मैं वीडियो बनाने के लिए कैसे कैसा जुगाड़ करती हुई। देखिए ये मेरा डिब्बा है, इसमें क्या भरा है, मुरमुरा, मुरमुरा भरा था, उसी डिब्बा पर हमने मोबाइल को रख के और देखिए मैं अपना वीडियो शूट कर रही हूँ। तो आप लोग भी इस तरीके से जुगाड़ कर सकते हैं। तो वीडियो बनाने के लिए बहुत जुगाड़ पे जुगाड़ लगाना पड़ता है, क्या क्या तरीका अपनाना पड़ता है ना, बहुत मेहनत करना पड़ता है। देखने में जितना आसान है उतना बनाने में बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड, इसलिए बोलती हूँ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। और इसका जो प्लास्टिक का जो ऊपर का था ना, मैंने हटा दिया है क्योंकि अच्छा नहीं लग रहा था देखने में। उसके बाद ये देखिए मैं इस तरीके से इसमें घुसा दूंगी और बस हो गया मेरा ये छोटा ट्रिक तैयार। तो देखिए मैंने कैसा जुगाड़ कर लिया। इतना छोटा काम के लिए मुझे मिस्त्री को, प्लम्बर मिस्त्री को बुलाना पड़ता है। तो इतना छोटा छोटा काम के लिए जब ज़्यादा टूटेगा, जब ज़्यादा कुछ होगा तब बुलाएंगे। अब पहले देखिए कितना बाहर आ रहा था ना पानी, बाहर आ रहा था, अब नहीं आएगा पानी और अपना मेरा काम भी हो गया। इतना छोटा छोटा चीज़ से मैंने काम कर लेती हूँ और हर लेडीज़ को करना चाहिए अपने घर को छोटा बड़ा काम को। उसके बाद हमने ये कढ़ाई है, ये कढ़ाई मैंने मेरा सालों पुराना है, तो आप लोग अगले वीडियो में भी बताई थी मैंने। तो इस कढ़ाई को हमने गरम करके इसका जो काला काला मोटा मोटा था उसको हमने चाकू से खरोच खरोच के हमने छुड़ा लिया। उसके बाद हम ये लिया है बाथरूम साफ करने वाला हार्पिक, उसको डाल के पाँच मिनट छोड़ दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है लोहा घसने वाला पेपर। इस पेपर को क्या बोलते हैं याद नहीं आ रहा मुझे, लो आती लोहा घसने वाला पेपर आप बोलेंगे तो दे देंगे। तो यही लोहा घसने वाला पेपर है, मेरे घर में था, तो मैं इसी से इसको काला काला छुड़ा के छूट रहा है ना, छूट जाता है, अच्छी तरीके से छूट जाता है। इस तरीके से वे ये देखिए मुझे जितना छुड़ाना था उतना उससे मैंने छुड़ा लिया है। उसके बाद मैं दूसरा तरीका अपनाती हूँ।
तो ये देखिए दूसरा चीज़ मैं क्या लगा उस पर रखती हूँ क्या से साफ़ करूँगी। तो उसके लिए हमने लिया है यहाँ पे सरफ, ये कपड़ा धोने वाला सरफ है। और सरफ डालने के बाद इसको थोड़ा सा घस लेंगे, इससे भी थोड़ा मोड़ा छूटा है और उसे उतना नहीं छूटा। उसके बाद हमने लिया है मिट्टी, ये घर बनाने वाला मिट्टी है, मिट्टी नहीं बालू जिससे घर बनाते हैं, कोई सा भी आप बालू ले सकते हैं जिससे ये थोड़ा सा घस के हट जाए। तो उसके लिए मैंने बालू बालू से अच्छी तरीके से छूट गया है। तो उस छुड़ाने के बाद हम थोड़ा सा आगे से भी कर लेते हैं, आगे से थोड़ा सा हापिक डाल के हम आगे से भी थोड़ा सा मांज लेते हैं, इसको अच्छी तरीके से घस के मांज लेंगे। और ये बहुत पुरा-, पुराना है, पुराना है लेकिन मतलब उतना चूल्हा पे खाना बनाने से ना वो काला काला पड़ जाता है। तो देखिए मैंने कितना कोशिश करने के बाद मैंने इस तरीके से कर लिया है। आप भी इस तरीके से कर, कर सकते हैं, बहुत ही काम की चीज़ है। तो ये देखिए मेरा कढ़ाई एकदम चमाचम बन गया है ना, आगे से पीछे के साइड से देखिए थोड़ा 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 मतलब रह गया है, ये देखिए तो ये थोड़ा थोड़ा रह गया है। और मेरा हाथ भी बहुत दुखने लगा था तो हमने छोड़ दिया इसको। तो इसको रोज़ ही हम जैसे माजेंगे तो हम अपना छुड़ाते रहेंगे धीरे धीरे करके। और ये भी थोड़ा किनारे में रह गया था। उसके बाद हम चलते हैं दूसरा जुगाड़ करने। ये दूसरा जुगाड़ है। तो यहाँ पे हमने लिया है गर्म पानी। गर्म पानी में हम डालेंगे ये बर्तन धोने का जूना। तो बर्तन धोने का जूना हम इसमें डाल देते हैं। इसे तो हमने अभी साफ़ किया था तो इसलिए मेरा गंदा नहीं है। और कई कई बार होता है कि साफ़ नहीं करने से या तो तेल की उसमें लगा रहता है, अजीब से महक आता है, इसमें बदबू आता रहता है। तो आप इस तरीके से गर्म पानी में डाल के कर सकते हैं। अगर गर्म पानी नहीं करना चाहते तो जैसे कि कोई चीज़ हम उबालते हैं ना, आलू उबालते हैं या कोई भी चीज़ उबालते हैं, उसमें का जो गर्म पानी निकलता है ना उबाले हुए चीज़ को, उसमें भी हम कभी-कभी डाल देते हैं ताकि मेरा पानी भी वेस्ट ना हो और मेरा काम भी फटाफट से बिना मेहनत के हो जाए। इस तरीके से आप साफ़ कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने साफ़ कर लिया है। उसके बाद चलते हैं आगे। ये हमने लिया है एक प्याज। ये बालों की तरीका है, बाल को कैसे झड़ना रोके उसके लिए है। तो हमने यहाँ पे प्याज को जूस निकाल लिया है, रस। आप किसी भी तरीके से या तो सिलबट्टा पे पीस के या तो कद्दूकस करके या तो मिक्सर में पीसिए, कैसे भी करके आपको ये निकाल लेना है जूस। उसके बाद अपने बालों में इसमें कुछ नहीं डालना है, सिर्फ प्याज का जूस और अपने बालों में डाल के अच्छे तरीके से इस तरीके से मसाज कर लेना है। बहुत अच्छा से मसाज करेंगे उंगली के घुसा घुसा करके, तो अच्छी तरीके से जड़ तक चल जाएगा। उसके बाद शैम्पू कर लेना है और देखिए मेरा बाल नहीं टूटेगा। ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं। Bye friend.